हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे BAMS सेकेंड ईयर के सब्जेक्ट रसशास्त्र में चैप्टर नंबर थ्री यंत्र उपकरण प्रकरण के बारे में। दोस्तों इससे पहले वाली जो वीडियोस थी रसशास्त्र से रिलेटेड, उसमें मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किया था पारद चैप्टर के बारे में। उसमें जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे उनको कवर किया था। उससे पहले वाली वीडियोस में दोस्तों मैंने आप लोगों के साथ में परिभाषा प्रकरण के बारे में डिस्कस किया था। दोस्तों आज की वीडियो में जो चैप्टर नंबर थ्री है, इस चैप्टर नंबर थ्री के अंदर टोटल मिलाकर के बुक में चार टॉपिक दिए हुए हैं और ये जो चार टॉपिक है, चारों ही टॉपिक आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जिसमें सबसे पहला टॉपिक है यंत्र, सेकेंड टॉपिक है मूसा, थर्ड टॉपिक है पुट और उसके बाद में लास्ट टॉपिक है चैप्टर का वो है कोष्ठी। इन चारों टॉपिक में से भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों वही मैं आप लोगों के साथ में वीडियोस आने वाली जो भी वीडियोस होगी उनमें डिस्कस करूंगा। आज की वीडियो में जो दोस्तों ये यंत्र उपकरण चैप्टर है, इस यंत्र उपकरण प्रकरण चैप्टर के अंदर सबसे पहले देखेंगे कि यंत्र की डेफिनेशन जो है वो क्या होती है। उसके बारे में मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करूंगा कि यंत्रों की संख्या जो है वो अलग अलग शास्त्रों में क्या क्या बताई गई है। और दोस्तों आज की वीडियो के लास्ट में देखेंगे कि अलग अलग यंत्रों के निर्माण की विधियाँ जो है वो क्या बताई गई है। और जब दोस्तों यंत्रों का निर्माण कर लेते हैं तो यंत्रों को बनाने के बाद में उन यंत्रों का यूज अलग अलग तरह की रस औषधियाँ बनाने में किस तरह से करते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों सबसे पहले देखते हैं कि यंत्र उपकरण प्रकरण में यंत्र की परिभाषा जो है क्या होती है। दोस्तों यंत्र की परिभाषा के लिए आप लोगों को एक श्लोक पर दिख रहा होगा स्क्रीन में, रसरत्न समुच्चय के अकॉर्डिंग ये श्लोक है। तो इसमें लिखा हुआ है दोस्तों कि स्वेदन आदि कर्म निर्मातु वार्ति केंद्रम प्रयत्नम यंत्रियत पारद यस्माद तस्माद यंत्रम इति स्मृतम। मतलब कहने का मतलब यह है कि स्वेदन मर्दन आदि कार्यों को करने के लिए तथा पारद को नियंत्रित करने के लिए रस सिद्धि द्वारा प्रयत्न पूर्वक जिन जिन साधनों का प्रयोग किया जाता है उसे यंत्र कहा जाता है। दोस्तों जब मैंने आप लोगों के साथ में पारद चैप्टर जो इससे पहले डिस्कस किया था तो उसमें मैंने आप लोगों को अलग अलग प्रकार के प्रोसीजर बताए, जिसके अंदर स्वेदन, मर्दन, मूर्छन, उत्थापन, पातन है ना, ये सारे जो पारद के अष्टविध संस्कार मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किए थे। तो उस दौरान जो भी ये अष्टविध संस्कार किए जा रहे थे तो उसका प्रोसीजर क्या होता है, उसकी विधि क्या होती है, उसके बारे में मैंने आप लोगों को डिस्कस आप लोगों के साथ में डिस्कस किया था। तो उस दौरान पारद को किस तरह से रखना है, कितने टाइम तक उसको रखना है, है ना, कितने टाइम तक उसको हीट देना है, कितनी क्वांटिटी में उसको हीट देनी है, है ना, मतलब उसको गर्म करना है, ये सारी चीज़ें जो है वो एक टाइम ड्यूरेशन तक रहते हैं और उसको जो भी हीट है वो एक कितने टेम्परेचर तक देनी है, वो सारी चीज़ें आपने करी थी, ठीक है। तो उस दौरान ये सारी चीज़ें का मतलब यही है कि यहाँ पर पारद को नियंत्रित और अलग अलग प्रकार की रस सिद्धि, मतलब जैसे मान लो कि किसी भी औषधि का सत्व निकालना हो, किसी भी औषधि की जो है द्रुति बनानी हो, किसी भी औषधि के जो है वो भस्म बनानी हो, तो इन सभी चीज़ों को करने के लिए आपको जिन अलग अलग चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, जिन साधनों की रिक्वायरमेंट होती है, जिन साधनों की ज़रूरत होती है, उन साधनों को ही क्या बोला जाता है दोस्तों, यंत्र बोला जाता है, ठीक है। एक बार वापस मैं आप लोगों को बता देता हूं दोस्तों। तो इसमें लिखा हुआ है कि स्वेदन मर्दन आदि कार्यों को करने के लिए पहला पॉइंट तो है कि अगर आपको स्वेदन करना है, मर्दन करना है, है ना, आपको जारण, उत्थापन, पातन कुछ भी करना है तो उन सारे कार्यों को करने के लिए। और दूसरा पॉइंट है दोस्तों कि पारद को नियंत्रित करने के लिए रस सिद्धि द्वारा प्रयत्न पूर्वक जिन साधनों का प्रयोग किया जाता है वो साधन ही क्या कहलाते हैं दोस्तों, यंत्र कहलाते हैं, ठीक है। ये चीज़ विशेष ध्यान रखना, उन्हीं को जो है क्या बोला जाता है, यंत्र बोला जाता है।
और दोस्तों नीचे लिखा हुआ है जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको बता दिया। उसके बाद भी नीचे जो है आप और देख सकते हो, इसमें लिखा हुआ है कि जिस साधन से पारद नियंत्रित होता है उसे यंत्र कहते हैं। पारद, महारस, उपरस, धातु आदि के शोधन मारण कर्मों की सफलता या रसादि द्रव्यों को गिरने, उड़ने, जलने आदि से बचाने के लिए जिन उपकरणों को काम में लिया जाता है उसे यंत्र कहा जाता है। क्योंकि अगर आप यंत्र के अंदर रखोगे तो जो भी उसका स्वेदन मर्दन है ये भी अच्छे से हो पाएगा। दूसरी बात है कि कोई भी द्रव्य जो है वो कोई भी औषधि औषध द्रव्य को जब आप अग्नि में रख रहे हो तो उसके जलने की संभावना, उसके गिरने की संभावना, उसके उड़ने की संभावना, ये सारी भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक है। तो इसलिए इन सभी यंत्रों का प्रयोग जो है वो रस औषधियों के निर्माण में, रस सिद्धि के निर्माण में या पारद को शुद्ध करने के लिए इन रसशास्त्र के अंदर अलग अलग जो प्रोसीजर है उनको करने में किया जाता है। अब दोस्तों सेकंड पॉइंट देखते हैं कि जो यंत्र बताए हुए हैं इन यंत्रों की संख्या जो है वो रसशास्त्र से संबंधित अलग अलग ग्रंथों में क्या क्या बताई गई है उसके बारे में बात करते हैं कि रसशास्त्र से संबंधित ग्रंथों में यंत्रों की संख्या जो है वो क्या क्या बताई गई है। तो दोस्तों अगर मैं रस रत्न समुच्चय की बात करता हूँ तो रस रत्न समुच्चय जो कि तेरहवीं शताब्दी का ग्रंथ है और इसके नब्बे चैप्टर में टोटल मिलाकर के कितने यंत्र बताए हुए, बत्तीस यंत्र बताए हुए, ठीक है। आनंद ग्रंथ की बात करें तो आनंद ग्रंथ जो कि पंद्रहवीं शताब्दी का ग्रंथ है और इसमें यंत्रों की संख्या जो है फोर्टी वन है, इकतालीस बताई है। रस तरंगिणी के अकॉर्डिंग यंत्रों की संख्या की बात करें तो बीस यंत्रों का जो इसमें इसने वर्णन किया है। और पारद संहिता की बात करें तो दोस्तों पारद संहिता में जो है वो सर्वाधिक सबसे ज़्यादा पैंतालीस यंत्रों का उल्लेख किया है। तो अगर आप ए आई पी जी टी की तैयारी कर रहे हो तो उसमें आपको पूछ सकता है कि सर्वाधिक यंत्रों की संख्या किस ग्रंथ में बताई है, तो पारद संहिता जो ग्रंथ है उसके अंदर बताई है। और इसके अलावा और मैं दोस्तों अगर ग्रंथों की बात करूँ तो रस प्रकाश सुधाकर है जिन्होंने टोटल मिलाकर के यंत्रों की संख्या चालीस बताई है। रस जलनिधि है उसने जो है वो थर्टी सेवन बताई है, सैंतीस बताई है। उसके अलावा रस रत्न समुच्चय की मैं आप लोगों को बता ही चुका कि बत्तीस जो यंत्रों की संख्या बताई। और दोस्तों जो रस रत्न समुच्चय है, मैं शुरू से जब आप मैंने आप लोगों को पारद चैप्टर पढ़ाया था तो उस टाइम पे मैंने बोला था कि रसशास्त्र से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें अपन लोग पढ़ेंगे वो रस रत्न समुच्चय के अकॉर्डिंग ही पढ़ेंगे। तो दोस्तों इसमें जो बत्तीस यंत्र बताए हुए इन बत्तीस यंत्रों में से भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है उनके बारे में बात करेंगे। उनमें से भी दोस्तों आज की वीडियो में केवल और केवल तीन यंत्रों के बारे में डिस्कस करेंगे। जिससे पहला जो यंत्र होगा उसका नाम है उलूखल यंत्र। उसके निर्माण की विधि क्या होती है, उसको किस तरह से बनाते हैं और किस तरह से अलग अलग प्रकार के प्रोसीजर में उसको यूज़ लेते हैं उसके बारे में देखेंगे। सेकंड देखेंगे कि खल यंत्र जो है वो क्या होता है, उसको किस तरह से बनाते हैं और उसका भी अलग अलग प्रोसीजर में किस तरह से योगदान होता है। और आज की वीडियो के लास्ट में देखेंगे दोस्तों कि कच्छप यंत्र जो है वो क्या होता है और इसको किस तरह से बनाते हैं और जब भी अलग अलग प्रकार की रस औषधियाँ बनाई जाती है तो उनके निर्माण में इस कच्छप यंत्र का यूज किस तरह से किया जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं उलूखल यंत्र की। तो उलूखल यंत्र का दूसरा नाम होता है दोस्तों इमाम दस्ता, ठीक है। घर पर आपने देखा भी होगा, आपके घर पर भी इमाम दस्ता होगा। तो उस इमाम दस्ता का यूज़ अपन क्या करते हैं, जो भी कठिन द्रव्य होते हैं, मतलब जैसे अदरक जैसे हो गया ना, अदरक को इन सभी को कूटने के लिए करते हैं अपन, कूट करके या तो उसको क्रस्ट करना या फिर उसको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करना।
इन सभी के लिए अपन इमाम दस्ते का यूज़ करते हैं। तो दोस्तों जो इमाम दस्ता है वो एक जनरल लैंग्वेज है, लेकिन अगर मैं साइंटिफिक लैंग्वेज की बात करूँ तो साइंटिफिक लैंग्वेज के अकॉर्डिंग जो है उसको अपन क्या बोलते हैं, उलूखल यंत्र बोलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस उलूखल यंत्र को किस तरह से बनाते हैं, तो सबसे पहला पॉइंट तो है कि जो इमाम दस्ता है वो घर पर किससे बना होता है, कोई पत्थर से तो बना हुआ नहीं तो नहीं होता, वो इमाम दस्ता किससे बना रहता है, लोहे से बना रहता है, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो ये है कि इसको बनाने के लिए अपने को किसका प्रयोग करना है, लोहे का प्रयोग करना है, ठीक है। अब दोस्तों लोहे के अंदर भी अगर मैं रसशास्त्र के अकॉर्डिंग बात करूँ तो जब अपन आगे धातु वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो उसके अंदर लोहे के तीन प्रकार होते हैं, ठीक है। जो धातु है उन धातु के अंदर लोहा धातु जो होती है उसके तीन प्रकार होते हैं, मुंड, तीक्ष्ण और कांत, ठीक है। इनमें से दोस्तों जो कांत लोहा होता है वो कांत लोहा सबसे श्रेष्ठ होता है, इसलिए अपने को प्रयोग में जो कौन सा लोहा लेना चाहिए, कांत लोहा लेना चाहिए, ठीक है। तो उलूखल यंत्र को बनाने के लिए अपन कांत लोहे का प्रयोग करेंगे, मतलब लोहे से निर्मित होता है। अब लोहा अपने को किस किस प्रमाण का लेना है, तो पहला पॉइंट तो है कि ये सोलह अंगुल जो है ऊंचा होना चाहिए, दस अंगुल इसका व्यास मतलब कि इसकी चौड़ाई होनी चाहिए, तेरह अंगुल जो है गहरा होना चाहिए मतलब इसकी हाइट होनी चाहिए, और इसमें जो आप मूसल प्रयोग में ले रहे हो मूसल जो है वो बीस अंगुल लंबी होनी चाहिए, ठीक है। तो सोलह अंगुल ऊंचा, दस अंगुल व्यास का मतलब इसकी चौड़ाई वाला, तेरह अंगुल गहरा और मूसल जो है वो बीस अंगुल लंबा होना चाहिए, और ये लोहे से निर्मित होता है। और इसका प्रयोग जो अपन किसके लिए करते हैं, कठिन द्रव्यों को कूटने व चूर्ण करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। एक अदरक का जो सिंपल एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को जो है वो जनरल लैंग्वेज में बता दिया, लेकिन अगर मैं रसशास्त्र के अकॉर्डिंग बात करता हूँ तो माक्षिक और परवाल जो द्रव्य बताए हुए हैं उन माक्षिक और परवाल जैसे द्रव्यों को कूटने के लिए या फिर उनको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए अपन किसका प्रयोग करते हैं, उलूखल यंत्र का प्रयोग करते हैं। दोस्तों ये उलूखल यंत्र जो है, इस उलूखल यंत्र का मैंने डायग्राम भी आप लोगों के सामने यहाँ पर बना रखा है। इसमें आप लोग देख सकते हो कि सोलह अंगुल इसकी हाइट होती है, ठीक है। उसके अलावा दस अंगुल जो इसकी चौड़ाई होती है और तेरह अंगुल जो है गहरा होता है और बीस अंगुल लंबा जो इसमें क्या होता है, मूसल होता है, ठीक है। तो इस तरह से उलूखल यंत्र को जो आप देख सकते हो। दोस्तों अब बात करते हैं सेकंड यंत्र जिसका नाम है खल्व यंत्र। खल्व यंत्र की बात करें तो खल्व यंत्र के फर्दर जो है वो तीन टाइप्स का इसको बताया गया है, जिसके अंदर सबसे पहला होता है उसका नाम है अर्धचंद्राकार खल्व यंत्र। सेकंड जो होता है दोस्तों उसका नाम वर्तुल खल्व यंत्र, और तीसरा जो होता है उसको बोलते हैं अपन तप्त खल्व यंत्र, ठीक है। इस तरह से तीन भेद जो है वो इसके बताए हुए हैं। इनमें से दोस्तों अगर मैं अर्धचंद्राकार खल्व यंत्र की बात करता हूँ तो अर्धचंद्राकार खल्व यंत्र जो है बीस अंगुल लंबा होता है, दस अंगुल ऊंचा होता है, चौदह अंगुल जो है वो चौड़ा होता है और मूसल जो इसमें बारह अंगुल की होती है। बस इसका थोड़ा प्रमाण अगर आपको याद रह पाता है तो रख लेना, वरना सिंपली अगर आपको यही पूछा जाएगा कि खल्व यंत्र के कितने प्रकार होते हैं तो आपको सिंपली जो इसके अर्धचंद्राकार है ना, वर्तुल और तप्त, ये ठीक है। इस तरह से आप इसके जो है तीन प्रकार बता सकते हो। निर्माण की विधि अगर आपसे पूछ लेता है तो आपको थोड़ा प्रमाण लिखना है कि बीस अंगुल लंबा होता है, दस अंगुल ऊंचा होता है, चौदह अंगुल चौड़ा होता है और मूसल जो इसका बारह अंगुल का होता है। तो वर्तुल खल्व यंत्र की बात करें तो बारह अंगुल चौड़ा होता है, चार अंगुल गहरा होता है। उसके बाद अगर मैं तप्त खल्व यंत्र की बात करता हूँ, तप्त खल्व यंत्र, यंत्र जो है वो नौ अंगुल आभ्यंतर परिणाम वाला, मतलब इसका आभ्यंतर जो अंदर वाला पार्ट है वो कितना होता है, नौ अंगुल का परिमाण का होता है और इसकी गहराई जो कितनी होती है, छः अंगुल गहरा होता है और मूसल जो इसका आठ अंगुल लंबा होता है। इससे पहले मैंने आप लोगों के साथ में उलूखल यंत्र जो पढ़ा था उसके अंदर जो भी मूसल थी वो बीस अंगुल लंबी थी, ठीक है।
और लेकिन यहाँ पे जो तप्त खल्व यंत्र, इसमें दोस्तों मुसली जो आपको मुसली जो है लोहे की वो आठ अंगुल लंबी होती है, ठीक, इतना सा आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों इसके अलावा अगली चीज़ जो आप लोगों के साथ में पूछी जाती है वो पूछी जाती है कि खल्व यंत्र और उलूखल यंत्र में डिफरेंस क्या है। अभी मैं आप लोगों के साथ में जब उलूखल यंत्र डिस्कस किया था तो उस उलूखल यंत्र के अंदर मैंने बोला था कि इसका निर्माण जो है वो अपन लोहे धातु से करते हैं, ठीक है। लेकिन जब मैं आप लोगों के साथ में खल्व यंत्र डिस्कस कर रहा हूँ तो उस टाइम मैं यहाँ पर भी लिख रखा हूँ कि पत्थर से भी बनाते हैं और इधर लिखा रहा बता लिखा हुआ है कि लोहे से भी बनाया जाता है। और लोहे के अंदर सबसे श्रेष्ठ कौन सा होता है, कांत लोह होता है, जो कि करोड़ों गुना फलदायक होता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि उलूखल यंत्र के निर्माण में केवल और केवल जो है लोहे धातु का प्रयोग किया जाता है, इसको पत्थर से नहीं बनाते। लेकिन जब खल्व यंत्र की बात आती है तो खल्व यंत्र को बनाने के लिए अपन पत्थर का भी प्रयोग कर सकते हैं और पत्थर के साथ साथ जो है वो अपन लोहे का भी प्रयोग कर सकते हैं। लोहे में कौन सा लोहा श्रेष्ठ होता है, तो कांत लोहा जो है श्रेष्ठ होता है, इसका प्रयोग भी अपन इसमें कर सकते हैं। ये थोड़ा सा डिफरेंस आप ध्यान रखना। अब बात करते हैं कि दोस्तों जो खल्व यंत्र आप लोगों के साथ में डिस्कस किया, इस खल्व यंत्र का यूज जो है वो चिकित्सा के अंदर क्या है, या फिर अलग अलग प्रकार की रस औषधियाँ जब बनाते हैं तो उनके निर्माण में इसका यूज किस तरह से किया जाता है। पहला पॉइंट तो दोस्तों कि पाँच पलिया बीस तोला पारद के लिए उपयुक्त होता है और ये श्रेष्ठ इसको बताया। उसके अलावा सुख पर्दे मतलब आसानी से इसका अपन प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, घिसता नहीं है, मोटी पिष्टी वाला होता है, मूर्छन संस्कार है तो इसका प्रयोग कर सकते हैं। उसके अलावा क्षार और अम्ल के साथ मर्दन की हुई पिष्टी के दमन में, मतलब अगर किसी भी पिष्टी को आप अम्ल और क्षार द्रव्य के साथ में मर्दन करते हो तो उस मर्दन करने के लिए भी आपको क्या करना पड़ता है, इस अर्धचंद्राकार वर्तुल या फिर तप्त खल्व यंत्र का प्रयोग जो है वो करना होता है। नीचे मैंने डायग्राम भी आप लोगों के लिए बना रखे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो कि बारह अंगुल जो है लंबा क्या होता है, मूसल होता है। उसके अलावा सोलह अंगुल चौड़ जो इसकी चौड़ाई होती है, ऊंचाई जो इसकी दस अंगुल होती है, ठीक है, एक तरफ से दस अंगुल और उसके अलावा दूसरी तरफ से जो है वो सात अंगुल ऊंचा होता है। इस तरह से इसका प्रमाण यहाँ पर दिया हुआ है। उसके बाद वर्तुल यंत्र भी आप लोग ये देख सकते हो कि चार अंगुल जो है वो गहरा होता है। उसके अलावा इसकी चौड़ाई जो है बारह अंगुल होती है और उसके अलावा इसमें जो मूसल है वो भी है लगा होता है, ठीक है। इसी तरह से आप जो है वो तप्त खल्व यंत्र को भी, तप्त खरल यंत्र को भी यहाँ पे देख सकते हो। दोस्तों अब बात करते हैं आज की वीडियो के लास्ट टॉपिक के बारे में, जो कि है कच्छप यंत्र, ठीक है। इस कच्छप यंत्र के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको ये जो नीचे डायग्राम मैंने बना रखा है इस डायग्राम को समझाता हूँ। जब आपको डायग्राम समझ आ जाएगा तो जो थ्योरी लिखी हुई है वो थ्योरी तो अपने आप आपको समझ आ जाएगी, ठीक है। दोस्तों डायग्राम कुछ इस तरह से कि सबसे पहले आपको जो भी प्लेन जगह है उस प्लेन जगह को सिलेक्ट करना है और प्लेन जगह पे आपको एक गड्ढा खोदना है, ठीक है। जो चौकोर गड्ढा है वो चौकोर गड्ढा खोदना है। गड्ढा खोदने के बाद में इसमें आपको एक नाद जो है रखना। अब यहाँ पे नाद दो तरह के, नाद का मतलब है कि जो कढ़ाई होती है ना, जनरली अपन सिंपल लैंग्वेज में कढ़ाई बोलते हैं, उस कढ़ाई को यहाँ पर इन्होंने नाद बोला है, ठीक है। तो एक छोटे आकार की नाद होती है, मतलब एक छोटे आकार की कढ़ाई होती है, और एक बड़े आकार की नाद होती है, मतलब बड़े आकार की कढ़ाई होती है। तो आपको सबसे पहले गड्ढा खोदना है और गड्ढा खोदने के बाद में आपको एक छोटे आकार की कढ़ाई जो है वो इसमें ऐसे सेट कर देनी है, ठीक है। इसके बाद में इस छोटे आकार की कढ़ाई को जैसे आप सेट कर देते हो, सेट करने के बाद में इसमें अपने को क्या भर देना है, पानी भर देना है। ये पूरा का पूरा यहाँ पर क्या भरा हुआ है, पानी भरा हुआ है। इसके बाद में ज़मीन के लेवल से इस छोटी वाली नाद मतलब छोटी वाली कढ़ाई के ऊपर आपको एक और बड़ी कढ़ाई रखनी है, ये आपको देख भी रही होगी डायग्राम में, ये बड़ी कढ़ाई रखी। और इसके बाद में दोस्तों जो बड़ी नाद है उस बड़ी नाद के ऊपर आपको क्या रखना है, मूसा रखना है। इस मूसा के अंदर औषध द्रव्य जो है वो रखा हुआ है। अब दोस्तों मूसा क्या होती है इसके बारे में आने वाले वीडियोज़ में मैं बात करूँगा। अभी जस्ट आपको मूसा का मतलब होता है कि एक पात्र है जिसके अंदर औषध द्रव्य रखा हुआ है, उस पात्र को क्या बोलते हैं अपन, मूसा बोलते हैं। जस्ट आपको आपको भी इतना सा याद रखना है। इसके बाद में इस मूसा को ऊपर से अपने क्या कर दिया, ढक दिया। और ढकने के बाद में ऊपर आपको जो है ये सारे के सारे क्या है, कंडे रखे हुए हैं, ठीक है। कंडे रखे हुए मतलब कि एक तरह से छाणे जिसको अपन बोलते हैं, वो छाणे या कोयले से बने हुए जो भी है ना छाणे हैं वो अग्नि के लिए अपने ऊपर रख दिए। और उसके बाद में अग्नि जो है यहाँ पर ऊपर अपन इसके ऊपर ये अग्नि जो है यहाँ पर जला देते हैं, ठीक है। अग्नि की वजह से इसमें जो भी औषध द्रव्य रखा हुआ है मूसा के अंदर उसका पाक होता है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन ने क्या किया, सबसे पहले अपन ने ज़मीन में गड्ढा खोदा। गड्ढा खोदने के बाद में अपन ने एक छोटी नाद, छोटी नाद मतलब छोटे आकार की जो कढ़ाई थी उस कढ़ाई को इसमें रखा गड्ढे में, गड्ढे में रखा। गड्ढे में रखने के बाद में उस कढ़ाई में अपन ने क्या भर दिया, पानी भर दिया। पानी भरने के बाद में इस छोटी वाली कढ़ाई के ऊपर एक और कढ़ाई अपन ने रखी और इस एक कढ़ाई के ऊपर अपन ने मूसा रखी जिसके अंदर औषध द्रव्य रखा हुआ है। और फिर उस औषध द्रव्य युक्त मूसा को अपन ने एक कटोरी से या फिर किसी चीज़ से ढक दिया। ढकने के बाद में ऊपर अपन ने क्या रख दिया, इसके ऊपर कंठे रख दिए। और कंठे रखने के बाद में अपन ने जो यहाँ पर अग्नि जला दी, मतलब आग लगा दी, ताकि इसमें जो भी औषध द्रव्य है उसका पाक आसानी से हो जाए। इस तरह से जो है दोस्तों एक कच्छप यंत्र बनाया जाता है, ठीक है। अब थ्योरी में क्या लिखा हुआ है, थ्योरी में आप लोगों के साथ में एक बार पढ़ लेता हूँ। नाद, तो अब छोटे आकार की जो नाद है उसको ज़मीन में गड्ढा करके गाड़े, उसमें पानी भरे। दूसरी नाद जो कि बड़े आकार की है उसमें मूसा, मतलब मूसा का मतलब होता है वीड़ समेत पारद, ठीक है, मतलब कि अशुद्धि युक्त, अशुद्धि युक्त जो पारद होता है उसको अपने को रखना है। रखने देने के बाद में उसको कटोरे से ढक देना। ढकने के बाद में नाद मतलब कि जो छोटी नाद है, मतलब छोटी नाद का मतलब हो गया कि जो छोटे आकार की कढ़ाई है और बड़े आकार की कढ़ाई। एक बात बताओ कि जब छोटे आकार की किसी चीज़ के ऊपर बड़े आकार की चीज़ को रखोगे तो उन दोनों के बीच में कोई ना कोई तो एक ऐसा पॉइंट होगा जहाँ पे वो दोनों एक दूसरे से मिल रहे होंगे, ठीक है, एक दूसरे को जो टच कर रहे होंगे। तो टच करने वाला जो पॉइंट है उसी को अपन संधि बोलते हैं। अब इस संधि वाले स्थान को अपने क्या करना है, बंधन करना है। और जनरली जब भी अपन संधि बंधन करते हैं, मतलब एक चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ में दो पात्रों को जब आपस में रखा जाता है तो उनको जोड़ने के लिए अपन जो है वो किस किस चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं। तो बंधन करने के लिए अपन जनरली जो है चूना का प्रयोग कर सकते हैं, मंडूर जो है उसका प्रयोग कर सकते हैं, फाणित का प्रयोग कर सकते हैं। इन में से कोई सी भी एक चीज़ लेनी है और उस चीज़ के द्वारा उसको लेकर के अपने को उसका संधि बंधन कर देना। संधि बंधन करने के बाद में ऊपर जो कोयले रखे हुए हैं, ठीक है, यहाँ पर जो कोयले रखे हुए हैं, इन कोयलों पर अपने को अग्नि जला करके जो भी मूसा के अंदर रखा हुआ औषध द्रव्य है उसका पाक करना है, ठीक है। तो इस तरह से इस कच्छप यंत्र को बनाया जाता है। अब दोस्तों ये जो कच्छप यंत्र है, इस कच्छप यंत्र का यूज़ कहाँ कहाँ पर करते हैं, तो पारद बुभुक्षित होकर गर्भ त्रुटि के योग्य हो जाता है। अगर आप मूसा में पारद को रखते हो, ठीक है, तो वो पारद जो है वो बुभुक्षित मतलब उसमें भक्षण क्षमता बढ़ जाती है और उसी के साथ साथ द्रुति जो है उसकी द्रुति प्राप्त करने के योग्य जो है पारद हो जाता है। सत्व आदि शीघ्र द्रवीभूत हो जाते हैं, ठीक है। और पारद में वीड़ू का जारण करना, मतलब कि पारद के अंदर किसी भी तरह की अशुद्धि, वीड़ का मतलब अशुद्धि है तो उसका जारण करने, गंधक का जारण करने के लिए, उसके अलावा सत्व को द्रुत व जीर्ण करने तो इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है।
इस तरह से कच्छप यंत्र जो है वो दोस्तों होता है। अब ये कच्छप यंत्र का नीचे डायग्राम मैंने आप लोगों को बना रखा है, इसको आप आराम से एक बार देख सकते हो और बुक में से एक बार आप रीड कर लेना कि किस तरह से बनाते हैं, ठीक है। जनरली मैंने समझा भी दिया आप लोगों को कि किस तरह से बनाना है। ज़मीन में गड्ढा खोदना है, एक छोटी कढ़ाई रखनी है, उसके ऊपर उसमें पानी भरना है, फिर बड़ी कढ़ाई रखनी है, बड़ी कढ़ाई में मूसा रखनी है, कटोरी से मूसा को जो ढक देना है, ढकने के बाद ऊपर जो अपने को क्या रखना है उसमें कंडे रख देने, कंडे रख देने, ठीक है। जो कि कंडे रख रहे हो आप, कोयले जो रख रहे हो, कोयले या फिर कंडे जो भी है वो रखना है ना, जिसमें आप कोयले जो प्रयोग में ले रहे हो, खदीर और बेर के कोयला आपको रख देना है। फिर आपको अग्नि लगा करके जो है वो उसको यूज़ में लेना है यंत्र को, ठीक है। इस तरह से आपको बनाना है। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किया यंत्र चैप्टर के अंदर जो भी खल यंत्र, उलूखल यंत्र और कच्छप यंत्र, इसके बारे में। इससे पहले जो है मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किया कि यंत्र की परिभाषा क्या होती है, और इसके अलावा दोस्तों अलग अलग शास्त्र से संबंधित जो भी ग्रंथ है उनमें यंत्रों की संख्या कितनी बताई गई, इसके बारे में बात करें। दोस्तों आने वाली नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे पातना यंत्र, दोला यंत्र और उसी के साथ साथ डमरू यंत्र क्या होता है, इन सभी के बारे में देखेंगे। Thank you so much guys.